Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक ऐसा hair pack शेयर कर रही हूँ, खास करके जो लोग लाल बालों से परेशान है या जिनके बाल ज़्यादा सफ़ेद है, हीना के रेड कलर उन्हें पसंद नहीं है, तो ये इंडिगो है। पर ये जो मैं इंडिगो आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ, ये बालों को काला भी करेगा, उसके साथ साथ झड़ने से भी रोकेगा, उसके साथ साथ बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आएगी आपके बालों में, ना ही इचिंग होगी। जिनको भी इंडिगो सूट नहीं करता है वो इस तरह लगाएं, मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये सबको सूट करेगा। तो पहले हम देखते हैं कि इसे कैसे बनाएंगे, उसके बाद मैं बताती हूँ कैसे लगाना कैसे है और आगे क्या करना है। ठीक है, सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर एक बीटरूट। यहाँ पर हमें बीटरूट ही लेना है और कुछ भी नहीं लेना है। हाँ, अगर बीटरूट ना हो तो आप बीटरूट का पाउडर ले सकते हैं, पर वो फ्रेश हो, ठीक है, मतलब ज़्यादा दिन रखा हुआ ना हो, इस बात का ध्यान दें जिससे बेस्ट रिजल्ट मिले। अब बीटरूट को मैंने अच्छी तरह से वॉश करके छील लिया है और इसे मैं ग्रेट कर रही हूँ। ग्रेट ही करें क्योंकि हमें इसमें और एक चीज़ डालनी है। अगर आप इसे ग्राइंड भी करेंगे तो भी अब हमें इसे बॉईल करना ही है। ठीक है, अब इसे एक साफ बर्तन में डालने के बाद हम डालेंगे इसमें पंद्रह से बीस हिबिस्कस की लीव्स। हिबिस्कस की लीव्स इतनी अमेजिंग है हमारे बालों के लिए, कितने भी बाल ड्राई हो, डैमेज हो, सबको ये ठीक करती है, बिल्कुल भी ड्राइनेस बालों की ख़त्म करती है। उसके साथ जो बीटरूट है वो भी बालों को ड्राई नहीं होने देती है, बालों को एक शाइन देती है। उससे बड़ी बात यह है कि बालों को थोड़ा सा रेडिश कलर देती है, जिसे हीना देता है। इसलिए हम बीटरूट और हिबिस्कस लीव्स ही यहाँ लेनी है, ठीक है, क्योंकि हम हीना ऐड नहीं कर रहे हैं तो हमें बीटरूट ही ऐड करनी है। अब इन दोनों को हमें बहुत ही अच्छी तरह से बॉईल करना है जब तक कि इसका तीन कप पानी का एक कप रह जाए। बीट रूट के और हिबिस्कस की जो भी गुडनेस है वो सब हमें इस पानी में चाहिए, ठीक है। तो अच्छी तरह से इसे बिल्कुल बॉईल करें और उसके बाद इसे जब अच्छी तरह से ये एक कप पानी रह जाए तो इसे गैस से नीचे लें और थोड़ा सा आधा मतलब गुनगुना रहे तब तक छोड़ दें। अब हम यहाँ पर आगे का प्रोसेस शुरू करें। उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके bell button भी ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें, अच्छा लगे तो एक लाइक भी ज़रूर करें। चलिए देखते हैं आगे का प्रोसेस। ये अब थोड़ा सा गुनगुना है तो मैं इसे छान लेती हूँ, ठीक है। अच्छी तरह से इस तरह दबा कर छानें जैसे पूरा पानी हमें मिल जाए। अच्छी तरह से इस तरह से थोड़ा सा प्रेस करते हुए छानें, चाहे तो हाथ से भी प्रेस कर सकते हैं, चाहे तो चम्मच से भी प्रेस कर सकते हैं। अब लगभग इतना पानी हमें मिल चुका है। अब हमें लेना है इंडिगो। मेरे पास है इंडिगो की लीव्स। मेरा पाउडर जो है वो बिल्कुल थोड़ा है, कम रह गया है, इसलिए मैंने लीव्स ली है और उन्हें ग्राइंड कर लिया है। मैंने इंडिगो की लीव्स बीच में बाय की थी अमेज़ोन से। ये बहुत ही अमेजिंग काम करती है। इसे मैंने बिल्कुल बारीक ग्राइंड किया है, फिर भी मैं इसे एक बार छान लूँगी क्योंकि नहीं तो ये अच्छी तरह से अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि इंडिगो पाउडर हमें बहुत ही बारीक चाहिए, ठीक है।
थोड़ा भी मोटा रहेगा तो अप्लाई करने में प्रॉब्लम होती है। अब मैंने यहाँ पर लगभग छः चम्मच इंडिगो पाउडर लिया है अपने बालों के लेंथ के हिसाब से, जहाँ जहाँ आपको लगाना है। अगर सिर्फ रूट्स में भी लगा सकते हैं, चाहे तो पूरे बालों को भी लगा सकते हैं। अब हम इसमें ये पानी बिल्कुल थोड़ा सा अभी गर्म है तो हम इस पानी को इस तरह थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते जाएंगे। एकदम से पानी को मिक्स ना करें, थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते जाएं और इसकी एक स्मूथ पेस्ट बना लें, ठीक है। इस तरह जिस तरह मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इसकी कंसिस्टेंसी हमें ना ही ज़्यादा थिक चाहिए और ना ही पतली चाहिए, थोड़ी सी थिक ही चाहिए, ठीक है। और ये थोड़ा हमें पाँच से दस मिनट रखना है तो इसकी कंसिस्टेंसी और थिक हो जाएगी। ये देखिए, ये बिल्कुल एक अच्छी सी स्मूथ पेस्ट इस तरह से बना लें। बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करके स्मूथ पेस्ट बनाएं और सिर्फ पाँच से सात मिनट रखें, बस ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छी तरह से बिल्कुल हवा न जाए इस तरह से इसे हमें रखना है, ठीक है। जैसे ये कलर इसमें अच्छी तरह से मिल जाए। अब ये देखिए, पाँच से सात मिनट बाद ये कुछ इस तरह का दिखेगा। अब ये इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसे लगाना कैसे है वो इम्पोर्टेंट है। पहले अपने बालों को बिल्कुल अच्छी तरह से शैम्पू कर लें। शैम्पू करने के बाद दूसरे दिन या उसी दिन ही जब बाल सूख जाएं तो इसे अपने बालों में अच्छी तरह से आपको लगा लेना है और दो घंटे तक रखना है। शावर कैप पहन लें, दो घंटे तक ज़रूर रखें। उसके बाद सिर्फ नॉर्मल पानी से धोना है, कुछ भी बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है अपने बालों में तीन दिनों तक, ठीक है। इसीलिए ही मैंने इसमें हिबिस्कस भी डाला है, जैसे क्योंकि वो शैम्पू और कंडीशनर का भी काम करेगा। तो हो सके तो तीन दिन रखें, अगर नहीं रख सकते तो दो दिन रखना ही रखना है, नहीं तो कलर नहीं होगा, क्योंकि इंडिगो का जो कलर है वो एक से दो दिन बाद ही निकलता है, ठीक है। उसके बाद आप उस दो दिन के बाद या तीन दिन के बाद रखेंगे तो और ज़्यादा बेटर रिजल्ट मिलेगा अगर तीन दिन रखोगे तो। उसके बाद रात में अच्छी तरह से कोई घर का बना हुआ ऑयल अच्छी तरह से मसाज करें और सुबह में जितने माइल्ड शैम्पू से या घर के बने शैम्पू से आप बाल वॉश, बालों को वॉश करेंगे उतना ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। मैं पहले भी मैंने कहा अगर पहली बार में कम रिजल्ट मिले तो प्लीज़ गिव अप ना करें, दूसरी तीसरी बार में ज़रूर मिलेगा। तो इस को एक बार ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे ज़रूर बताएं इसका रिज़ल्ट आपको कैसा मिला। Thanks for watching. चलिए फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए।